जुगारू पार्टी ये जुगार करते रहते हैं कोई ना कोई तो उसी तरह से दिल्ली में सरकार है आप लोगों ने बोट डाले मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी हैं तो अगर वो कामी नहीं कर पाएंगे अगर वो अफसरों को अडर नहीं दे पाएंगे अगर व हमारा ही बसादिकार होगा ये क्या अकेला दिल्ली की दो करोड जनता का सवाल नहीं है देश की 140 करोड जनता का सवाल है दिल्ली में हर परदेश का आदमी रहता है यहां करनाटिक से लोग भी रहते हैं मंगाल से भी रहते हैं पंजाबी भी रहते हैं यूपी से भी रहते ह उत्रा खंड से पूरे देश से दिली में लोग बसते हैं दिली देश का दिल है तो इनकी ये हिम्मत कि ये सुप्रीम कोड का फैसला बल्ट दें कि नहीं जी अर्विंद केजरिवाल की चलने नहीं देंगे अब ये दर्याओं को रोका नहीं जा सकता मोदी जी द्रया अपना रास्ता खुद बनाते हैं हकूमत वो करते हैं ये आज का इकठ देखकर अर्विंद केजरिवाल जी मैं आपके लिए बोल रहा हूं कि हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूं कहने को तो मुर्गे के सर पे भी ताज होता है आप दिलों पर राज कर रहे हैं इसलिए इस 42 डिगरी टेंपरेचर में लोग आए हैं अभी 15-20 यार लोग आ रहे हैं आ रहे हैं रास्ते में बसें बहुत दूर दूर तक खड़ी हैं ये प्यार है ये अर्विंद केजरिवाल जी के लिए ये आमादी पाठी के लिए आप असले बुलंड है हम पूरे देश में गए जहां जहां गए आप लोगों के अधिकारों की बात की और हमें समर्थन मिल रहा है ये इसा कप्टिल सिब्ल जी ये तो फिर वी चलो इन्होंने कर रखा है के ल जी है ये फुल स्टेट है पंजाब हमारा राज्यपाल हमें बुलाने दो सुप्रीम कोड ने कहा बजट शेशन होगा इजाज़त दो बजट शेशन के पहले चार-पांच दिन पहले मंत्री मंडल की मीटिंग होती है जो सरकार की प्राप्तियां होती है लफ्जियां होती है वह लिखकर गुवर्णर को दी जाती हैं कि मेरी सरकार ने ये किया मेरी सरकार ने यह किया तोसरे कहा है house में के कहता मैं इस में मेरी सरकार नहीं कहूंगा मैंने किसकी सरकार है कि ट OFFICER है गार पूzhवा कि भे शुप्रीम और जाना पड़ेगा तो यह हर स्टेट के कोई ना कोई डिक्का कोई ना कोई अर्चन करते रहते हैं यह नहीं चलेगा तो आज की यह अध्यादेश को बचाने की यह लोगतंतर को बचाने की रह ली है कहने को तो हम biggest democracy of the world हैं लेकिन है लोगतंतर कहीं पे लोगतंतर बचा है भाई साब जनता को कठ्था होना पड़ेगा 140 क्रोड लोगों को इकठ्थे होके देश को बचाना पड़ेगा यह देश शहीद आजम भगत सिंग राजगुरू सुखदेव चंदर शेखरजाद अश्पा कुला सुभास चंदर बोस हजारों हजारों शहीदों ने कुर्बानिया लेकर यह देश लेकर दिया था यह किसी कि बाप की जगीर नहीं है कि मैं ही इस पर राज करूँगा मैं ही इस पर राज करूँगा यह देश 140 क्रोड लोगों के पुर्खों ने लेकर दिया है बज़ुर्गों ने लेकर दिया तसीह जेल के यह अपने आपको मालिक समझने लगे हैं यह अपने आपको समझते हैं हम हमी राज करेंगे अगर 140 क्रोड जनता समय पे समा क्या रह गया बाई साब 1 साल रह गया अगर 140 क्रोड जनता यह टै कर ले कि हमने देश को बचाना है तो देश बच जाएगा वरना यह मीडिया वाले खड़े हैं दिखाना है दिखा दो वरना चलो आने का शुक्रिया चलो यह कैमरे लेके तो आ गया चलाना ना चलाना तो इनके बॉसेस का काम है कम से कम हमारी तरफ मुझ तो कर रखे कैमरों के यह इतने हंकारी हो गए है पीजेपी वाले अगर यह दो हैर चौबिस में जीत गए यह सविधान बदल देंगे उसके बाद इलेक्षन नहीं होंगे देश में प्रधान मंत्री जी हमारे निरिंदर पूतन बन जाएंगे निरिंदर मोदी की जगा उन पूतन ने वह यह कर रखा कि 35 साल में ही रहूंगा राश्टपती यह आने वाला निरिंदर पूतन है आप देश को जागना पड़ेगा तो यह डराते हैं अरे इसी मैदान से शुरू हुए थे इसी ग्राउंड से शुरू हुए थे जनम भूमियां आमादी पार्टी की यह हमें मजा करते थे अर्विन केजरिवाल जी को मजा करते थे सडकों पर बैठकर कनूने बनते जीत कराईए जीत कराईए हम जीत कराईए यह सडकों पर बैठें अब यह कुद्रत है वक्त है यह वक्त बहुत बड़ी चीजा है यह राजाओं से भीक मंगा देता है वक्त यह बिखारियों के सर जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे, हम वो पत्ते नहीं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे, आंधियों को बोलो, अपनी आवकात में रहें, बहुत बहुत धन्यवाद, दोनों हाथ उपर करके दो, नारे लगा दो, इनकला, थोड़ा सा वाज इतनी हो के वहां तक पहुं लें के कुछ हो रहा है रामली लग राउंड में, बताने की जरूरत ना पड़े, कितना कटता आवाज ही बता दे, इनकला, इनकला, भारत माता की, बोले सोने हाल, बहुत बहुत धन्यवाद आपने इज़्जत मान से, सुना, सथकार दिया, खुश रहो, आबाद रहो, जि नदार भगतवनमान जी, साथियों, जितने भी लोग मेरे सामने बैठे हैं, अपनी जगे पे बैठे रहिए, अपनी अपनी जेब से मुबाइल फोन निका लिए, बैठे रहिएगा, खड़े मत हो येगा, वरना पीछे वाल आदमी जो है, देख नहीं पाएगा, ये लाख देखो हजारों की भीड जो सामने बैठी है, आप सब लोग दूत हैं प्रब द्याल गजाधारी जोयलर्स, जो है पिछले 75 सालों से आप सभी का भरोसा, आपकी खुशियों के साथ, आशापूर्णी मंदिर पठानकोट से मंचंदा टावर धलोजी रोड